नमस्कार दोस्तों, मैं ईशुल, मैं आप सभी का अपने चैनल Tech and Target पर स्वागत करता हूं। तो दोस्तों फाइनली डेलॉइट की हायरिंग आ चुकी है। हाँ दोस्तों, Deloitte mega hiring is announced. दोस्तों डेलॉइट ने लास्ट ईयर भी हायरिंग की थी फाइनल ईयर स्टूडेंट की, दैट इज 2022 बैच की, जहां दोस्तों डेलॉइट ने Off Campus hiring की थी काफी सारे स्टूडेंट्स की। तो दोस्तों इस बार एक बार फिर से दोस्तों डेलॉइट ने final year students that is 2023 batch के स्टूडेंट्स के लिए हायरिंग लॉन्च कर दी है। हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम इन डिटेल डिस्कस करने वाले हैं। मेरी बस आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है, कोई भी प्लीज जल्दबाजी में इसका फॉर्म फिल मत कीजिएगा, क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूं कि मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आपको अपना फॉर्म फिल करना है, किन किन चीजों का दोस्तों आपको ध्यान रखना है। बस और एक रिक्वेस्ट और रहेगी, हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्योंकि दोस्तों मेरा वादा है आपका सिलेक्शन से मींस आपका एप्लीकेशन प्रोसेस से लेके सिलेक्शन तक मैं करवा कर रहूंगा, क्योंकि दोस्तों लास्ट टाइम भी हमारे चैनल से काफी सारे स्टूडेंट्स डेलॉइट में सेलेक्ट हुए थे। तो दोस्तों पहले मैं आपको डेलॉइट की ऑफिशियल वेबसाइट पर लेकर चलता हूं। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो डेलॉइट की हायरिंग आ चुकी है। यहां दोस्तों रजिस्ट्रेशन ओपन हो चुके हैं एंड दोस्तों twenty first December is the last date. Open talent network hiring दोस्तों अनाउंस हो चुकी है। यहां दोस्तों अगर मैं जॉब डिस्क्रिप्शन की बात करता हूं, पहले दोस्तों आप मैं पहले दोस्तों मैं आपको रोल बता देता हूं, that is analyst trainee risk and financial advisory. हाँ दोस्तों, यहाँ अगर हम रोल की बात करते हैं तो दोस्तों आप लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज पर काम करने वाले हो। जैसा कि मैं दोस्तों आपको बता देता हूँ, you will also gain exposure to multiple technologies risk domain like access control, identify, authentication, cyber incident simulation. तो दोस्तों आप काफी सारी न्यू टेक्नोलॉजीज पर काम करने वाले हो। दोस्तों मैं आगे आपको बताता हूँ पैकेज। दोस्तों यहाँ आपका सिक्स एल पी ए रहने वाला है। बाकी दोस्तों अगर मैं प्रोसेस एंड टाइमलाइन की बात करता हूं तो दोस्तों रजिस्ट्रेशन है फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर से ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर तक। तो प्लीज जल्दबाजी मत कीजिएगा, क्योंकि यहां आपको रिज्यूमे अपलोड करना है, जिसके बारे में मैं अभी आपको वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आपको किन किन चीजों का ध्यान कर कर रिज्यूमे को अपलोड करना है। शॉर्ट लिस्टिंग दोस्तों मोस्ट प्रोबेबली आपकी रिज्यूमे बेस्ड होने वाली है, या फिर दोस्तों जो भी चीज इन्होंने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में मेंशन की है उन चीजों का दोस्तों आपको ध्यान रखना है। फिर दोस्तों आपका ऑनलाइन असेसमेंट होने वाला है ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ दिसंबर से सिक्स्थ ऑफ जनवरी के बीच में। हाँ दोस्तों, लास्ट ईयर भी काफी सारे ऑनलाइन टेस्ट हुए थे, क्योंकि दोस्तों काफी सारे स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया था, तो दोस्तों हर एक दिन टेस्ट होता था। फिर दोस्तों आपके ऑनलाइन इंटरव्यूज हैं वो भी दोस्तों अराउंड एट टू टेन डेज चलने वाले हैं। फिर दोस्तों रिजल्ट आपको सीधा फिफ्टींथ ऑफ मार्च के आसपास देखने को मिलने वाला है।
बात कर लेते हैं दोस्तों अब डेलॉइट में how to create resume की दोस्तों बाद में बात करते हैं। सबसे पहले क्वालिफिकेशंस, यहाँ दोस्तों बीई बीटेक के स्टूडेंट्स एलिजिबल होने वाले हैं। ग्रेजुएशन ईयर ऑफ 2023, हाँ दोस्तों फाइनल ईयर स्टूडेंट्स के लिए फाइनली एक बहुत ही अच्छी हायरिंग आ चुकी है। एंड ब्रांचेस की बात करता हूं तो cyber security, information technology, CS, software engineer, triple E, ECE, I, E I E and other ancillary circuital branches. दोस्तों काफी सारे कॉलेजेस में साइबर सिक्योरिटी भी एज अ ब्रांच होती है स्पेशलाइज, तो उन स्टूडेंट्स के लिए ये एक काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी होने वाली है। सीजीपीए दोस्तों इन्होंने 60% मेंशन कर रखा है, इन्होंने ये मेंशन नहीं कर रखा कि टेंथ, ट्वेल्थ या फिर ग्रेजुएशन। तो मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी ओवरऑल 60% दोस्तों आप इसको मानकर चलिएगा। You will not be eligible for this hiring process if Deloitte has visited your campus in the last 6 months. तो दोस्तों ये एक off campus national level hiring है, ऑन कैंपस हायरिंग नहीं है, ठीक है, इस बात को आपका ध्यान रखना है। बट आपके कॉलेज में अगर डेलॉइट आई थी एंड अगर आपने उसमें टेस्ट दिया था तो दोस्तों आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होने वाले हो। Individual currently employed with और by Deloitte are not eligible to apply for this role. अगर दोस्तों आप डेलॉइट में इंटर्नशिप कर रहे हो या फिर ऑलरेडी सेलेक्ट हो चुके हो तब भी दोस्तों आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते। तो दोस्तों ये सारी चीजें तो हमने डिस्कस कर ली जो कि बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर अभी तक किसी का डाउट हो तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अब बात कर लेते हैं रिसोर्सेज की। सबसे पहले रिज्यूमे। हाँ दोस्तों रिज्यूमे की बात करता हूं क्योंकि दोस्तों वाइल रजिस्टरिंग आपको यहां अपना रिज्यूमे अपलोड करना है। यहां दोस्तों इन्होंने साफ-साफ एक चीज मेंशन कर रखी है, रिज्यूमे में आपको चार चीजों का सबसे ज्यादा ध्यान देना है, प्रोफाइल का, स्किल्स का, एक्सपीरियंस का एंड एजुकेशन का। मैं पहले ही बता देता हूं दोस्तों, जब आ, आजकल दोस्तों कंपनीज के पास ऑटोमेटिक सिस्टम्स होते हैं जो आपके रिज्यूमे को रीड करते हैं, तो प्लीज इन चार सेक्शंस का जरूर ध्यान दीजिएगा, प्रोफाइल का, स्किल्स का, एक्सपीरियंस का एंड एजुकेशन का। एंड आपका रिज्यूमे दोस्तों एक पेज से ज्यादा नहीं होना चाहिए। यहाँ दोस्तों आपको अपनी फोटो लगानी है, फोटो भी कहीं ना कहीं अब मैंडेटरी हो चुकी है। यहाँ दोस्तों आपको इन चीजों का ध्यान रखना है, ऐसे रिज्यूमे अपलोड करना है। बट अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट को ये जानना है कि सर रिज्यूमे कैसे अपलोड करना है, तो प्लीज एक दिन का और इंतजार कर लीजिएगा। मैं कल एक वीडियो डाल दूंगा, उसमें एक रिज्यूमे भी आपको दिखाऊंगा कि कैसे अपलोड करना है। उससे पहले एक स्टूडेंट है हमारे चैनल की नेहा, जिन्होंने अपना टीसीएस का रिज्यूमे डाल रखा है एंड ये इसी रिज्यूमे से दोस्तों डिलॉइट में भी सेलेक्ट हुई थी नेहा। तो दोस्तों आप ये वीडियो देख सकते हो, इसका लिंक दोस्तों मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो दोस्तों रिज्यूमे की बात ओवर हो चुकी है, अब बात कर लेते हैं टेस्ट एनाटॉमी। हाँ दोस्तों टेस्ट एनाटॉमी में कहीं ना कहीं आपको मैं बताने वाला हूं कि क्या टेस्ट है, कितने क्वेश्चंस होने वाले हैं। लास्ट टाइम भी दोस्तों यहाँ 90 मिनट का टेस्ट था जिसमें दोस्तों फाइव, जिसमें दोस्तों 45 क्वेश्चंस आपके एमसीक्यूज थे, 2 क्वेश्चंस दोस्तों प्रोग्रामिंग थे एंड बिलीव मी इनमें जो मींस इसमें जो प्रोग्रामिंग आती है वो इतनी डिफिकल्ट नहीं होती है। टेस्ट समरी की बात करता हूं, the test is divided into 4 sections. दोस्तों 4 सेक्शन में आपका टेस्ट डिवाइड रहने वाला है। For each section you will get dedicated time duration. तो दोस्तों आपको हर एक सेक्शन के लिए टाइम मिलने वाला है। If you run out of time before completing any section you will be moved forward to the next section automatically. तो दोस्तों अगर आप एक सेक्शन नहीं कर पाते हो लिमिटेड टाइम में तो दोस्तों आप ऑटोमेटिकली दूसरे सेक्शन पर पहुंच जाओगे। Once you move to the section ahead you will not be able to come back to the previous section. अगर दोस्तों आप दूसरे सेक्शन में पहुंच जाते हो दोस्तों आप प्रीवियस सेक्शन में नहीं आ पाओगे। The four section will present 4 different varieties of questions as explained below. तो दोस्तों आपका general aptitude, language skills, technical skills as well as technical skills coding रहने वाली है। सबसे ज्यादा मैं पहले ही बता देता हूं दोस्तों, जहां आपको सबसे ज्यादा ध्यान देना है that is coding. Last time उन्हीं स्टूडेंट्स पर इंटरव्यू मेल आया था जिन्होंने दोनों कोडिंग क्वेश्चन सॉल्व किए थे बहुत अच्छे से। टेक्निकल एमसीक्यूज भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि दोस्तों यहाँ आपको machine learning, cyber security, cloud computing जैसी टेक्नोलॉजीज पर क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। फिर दोस्तों आपका English related as well as general aptitude के क्वेश्चंस आते हैं। अगर दोस्तों आपको इनके क्वेश्चंस चाहिए लास्ट ईयर के तो प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा, क्योंकि लास्ट ईयर भी दोस्तों हमने काफी सारे स्टूडेंट्स की प्रिपरेशन करवाई थी डेलॉइट की। इवन मैं आपको एक्चुअली वो लिए थे इंटरव्यूज, तो मैं आपको दिखा देता हूँ डेलॉइट के, जिससे आपको प्रूफ हो जाएगा कि हाँ यार अंशुल सर ने लास्ट टाइम इंटरव्यूज काफी सारे लिए थे। तो मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूँ, 2 मिनट रुकिए। हाँ, यहाँ दोस्तों हम डेलॉइट के सेक्शन पे आ जाते हैं। यहाँ दोस्तों डेलॉइट पर आप देख सकते हो 70 प्लस बुकिंग्स हैं लास्ट टाइम की, सिर्फ और सिर्फ क्योंकि दोस्तों जब हमने टॉपमेट स्टार्ट ही किया था। तो दोस्तों मेक श्योर आपको इसमें अप्लाई जरूर करना है। क्या क्या चीज हो गई देखो, मैंने आपको टेस्ट के बारे में बता दिया, how to create your resume बता दिया, how to register मैं आपको बता रहा हूं, बट मेरी एक रिक्वेस्ट है, अभी प्लीज रजिस्टर मत कीजिएगा, एक दिन का और वेट कर लीजिएगा, या फिर मेरे से अपना रिज्यूमे चेक करवा लीजिएगा क्योंकि रिज्यूमे इज वेरी इंपॉर्टेंट। अब how to, how to register की बात आती है तो दोस्तों यहां आपको personal and contact details, educational details, personal certification अगर आपने कोई सर्टिफिकेशन कर रखा है, फोटो, रिज्यूमे, गवर्नमेंट आईडी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, एंड रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल। दोस्तों लास्ट डेट है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर, तो कोई भी जल्दबाजी नहीं करनी है। अब रजिस्ट्रेशन पर बढ़ते हैं दोस्तों, आपको यहां क्लिक करना है, I am not a robot, next पर आना है। मैं आपको हर एक चीज इन डिटेल बता रहा हूं, साथ ही साथ यार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। यहां दोस्तों आपको I agree पर क्लिक करना है। यहां दोस्तों अब मैं आपको हर एक चीज बताने वाला हूं। फर्स्ट नेम में दोस्तों आपको अपना नाम लिखना है, जैसे मैंने लिख लिया। लास्ट नेम में Anshul Bansal, first name preferred. तो दोस्तों एक और चीज, जिन, अ, मतलब जिस भी कॉलम में ये स्टार लगा है वो मैंडेटरी है, ठीक है। फुल नेम पर आते हैं दोस्तों, अंशुल बंसल। ईमेल आईडी दोस्तों मैं आपको अपने चैनल की जैसा कि मैंने डाल दी, ठीक है। आप अपनी पर्सनल ऑल्टरनेट ईमेल आईडी ज़रूरी नहीं है, मोबाइल नंबर आप डाल सकते हो, ठीक है। ऑल्टरनेट मोबाइल नंबर देख लीजिए, जहां रेड साइन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डेट ऑफ बर्थ की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो ठीक है, जेंडर मेल, प्रेजेंट एड्रेस। और अगर किसी को एक अलग से वीडियो चाहिए, मैं इसमें बता रहा हूं, वैसे अगर किसी को रजिस्ट्रेशन करने में फिर भी प्रॉब्लम आती है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। एड्रेस जैसे लिख दीजिए ए, मैं रैंडम एड्रेस लिख रहा हूं दोस्तों। यहाँ सिटी अलग से भी पूछा है इन्होंने, ठीक है, सिटी सेलेक्ट कर लेते हैं, स्टेट दोस्तों सेलेक्ट कर लेते हैं, कंट्री दोस्तों सेलेक्ट कर लेते हैं। मुझे एजुकेशन डिटेल्स में दोस्तों बीई बीटेक वाले एलिजिबल होने वाले हैं, अंडर ग्रेजुएट, ठीक है। डिग्री की बात कर लेते हैं दोस्तों, बीटेक कॉलेज गलगोटिया, गलगोटिया ब्रांच की बात कर लेते हैं तो दोस्तों सीएससी ब्रांच दोस्तों मेरे को मेरी यहाँ मिल गई। ईयर ऑफ पासिंग की बात कर लेता हूँ दोस्तों, परसेंटेज दोस्तों एग्रीगेट 60 से ऊपर आपका होना चाहिए, ठीक है। ऐड मोर पे मैं क्लिक करके देख रहा हूँ, यहाँ एजुकेशन टाइप अगर आपको अपनी टेंथ और ट्वेल्थ में अगर आपको अच्छा लगता है कि आपके मार्क्स अच्छे थे तो ज़रूर इसको ऐड कीजिएगा, अदरवाइज आप रिमूव कर सकते हो। यूनिवर्सिटी रोल नंबर मैं रैंडम डाल रहा हूँ दोस्तों। अदर डिटेल्स में gap in education, no gap, do you have no, have you appeared in assessment, no, do you have any other offer in hand, no, are you an Indian citizen, yes, are you open to internship. दोस्तों इसको ज़रूर यस कीजिएगा क्योंकि आजकल सारी कंपनीज पहले आपको इंटर्नशिप देती हैं, उसके बाद दोस्तों आपको फुल टाइम ऑफर देती हैं। अगर कोई एक्सपीरियंस है अगर आपके पास इंटर्नशिप का तो ये बहुत अच्छी बात है। Do you have any prior experience, दोस्तों मेरे पास नहीं, मैं फ्रेशर हूँ। Deloitte alumni information, are you a former employee of Deloitte of India, no यार अभी से हम कहाँ से हैं। पर्सनल सर्टिफिकेशंस अगर आपने कोई कर रखा है, जैसा कि मैंने कर रखा है बट अभी मैं सबमिट नहीं कर पाऊंगा, जैसे यस, तो सर्टिफिकेशन का नेम मैं लिख देता हूँ। हाँ मैंने ए डब्ल्यू एस का दोस्तों कर रखा है ये वाला। प्रोफिशिएंसी बिगनर थी मेरी, As far as I remember काफी पहले किया था दोस्तों। नंबर आईडी अगर आपने कर रखा है, इशू डेट, और अगर नहीं कर रखा तो कोई जरूरी नहीं है, सीधा नो करना है दोस्तों। Do you have any additional certification, अगर आपने कोई एडिशनल मशीन लर्निंग वगैरह का कर रखा है, जैसा कि आप लिख सकते हो मशीन लर्निंग। मैं फिर से बोल रहा हूं, प्लीज जल्दबाजी में रजिस्ट्रेशन मत कीजिएगा। अब सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आ गया चूज फाइल फोटो। जब आप अपनी यहाँ फोटो अपलोड करो तो मेक श्योर उसका बैकग्राउंड व्हाइट होना चाहिए। रिज्यूमे अपलोड करते समय मैं फिर से बता देता हूं, डिलॉइट ने ऑलरेडी मेंशन कर रखा है रिज्यूमे का फॉर्मेट, तो आप इसको देखकर अपना रिज्यूमे जरूर अपलोड कीजिएगा। गवर्नमेंट आईडी प्रूफ में दोस्तों आप अपना आधार मेंशन कर सकते हो, जैसा कि मैं आपको ले आता हूं। गवर्नमेंट आईडी प्रूफ में दोस्तों आप अपना आधार मेंशन कर सकते हो, तो इस चीज का जरूर ध्यान दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपको सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। तो मेरी आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, इस पे जल्दी से जल्दी रजिस्टर कर दीजिएगा। बट जब ही रजिस्टर कीजिएगा जब आप अपने रिज्यूमे को लेके फाइनलाइज हो कि हाँ यार मेरा रिज्यूमे सही है एंड मैं इसको लेके कॉन्फिडेंट हूँ। एंड दोस्तों ये एक बहुत ही अच्छी हायरिंग आ चुकी है डिलॉइट कंपनी की तरफ से, तो मेक श्योर इसमें अप्लाई कीजिएगा एंड जितना हो सके दोस्तों इस हायरिंग को अपने फ्रेंड्स के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा। बाकी दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मैं जल्दी मिलता हूं अपनी नई वीडियो में अपने नए jobs as well as internship updates के साथ। जब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।